नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में gtl infra stock के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। GTL infra past one month के ट्रेंड को देखेंगे तो लगभग लगभग इस स्टॉक ने 75 परसेंट के टेक्निकल ट्रेंड दिए हैं और as per my past experience मैं बिल्कुल कॉन्फिडेंट हूं कि यहां से ये स्टॉक फोर प्लस तक का लेवल दिख सकता है और मैक्सिमम एट टेन तक के भी लेवल्स दिख सकते हैं। और ये मुझे इसीलिए लग रहा है क्योंकि मैक्सिमम जितने भी सो कॉल्ड एनालिस्ट हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, वो सभी इस स्टॉक के चार्ट और लेवल्स को शेयर करते दिख रहे हैं, जहां से मुझे लगता है कि बाइंग आते दिख सकती है। It may be हो सकता है कि ऑपरेटर का गेम हो या नहीं हो, इसकी कोई श्योरिटी तो नहीं ले सकता, लेकिन प्रोबेबिलिटी हो सकती है। तो पहले भी हमने कहा कि फंडामेंटल्स बिल्कुल जस्टिफाई इस ट्रेंड को नहीं करती है, लेकिन बुल रन का ये स्टॉक है और बाजार ऑल टाइम होने के कारण इस स्टॉक में भी हेवली बाइंग दिख रही है और बाइंग हमने इस स्टॉक में 100 परसेंट, नाइन्टी एट परसेंट तक के लेवल्स भी दिखे। वॉल्यूम भी ठीक ठाक है, टेक्निकल ट्रेंड आउट परफॉर्मिंग है। वॉल्यूम देखेंगे तो 48 करोड़ का वॉल्यूम है, which is मतलब बहुत हाई वॉल्यूम है। 10 करोड़ 11 करोड़ तो बायर्स जो है बिडिंग लगा के रखा हुआ है। टेक्निकली देखेंगे तो एक बड़ा ब्रेकआउट, ये एक ट्रेंड लाइन लोअर लोअर और यहाँ पे ब्रेकआउट, तो प्रोबेबली यहाँ से देखेंगे 440 और उसके बाद लगभग लगभग 8 टू 10 तक का लेवल्स दिख सकता है, जो मोर देन 200 परसेंट का गेन होता है। बात की जाए वीकनेस की कि बॉस वीकनेस कहाँ से ये स्टॉक आएगा, तो मुझे लगता है कि जब तक वन रुपीज सिक्सटी पैसे के लेवल्स को ब्रेकडाउन नहीं करे तब तक वीकनेस क्या आएगा, मतलब कुछ इससे नीचे तो है ही नहीं, यहाँ ये कंसोलिडेट होते दिख सकता है। पहले भी हमने कहा बड़े फंड्स लगाने से बचेंगे, क्योंकि ऐसा स्टॉक का जो बड़ा रिस्क ये होता है कि ये स्टॉक ही जीरो हो सकता है, इसलिए थोड़ा कॉशन बरतेंगे।